दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा question number 20 of MCQ set 1 chapter fundamentals of partnership class 12। This is question number 20। आइए इसको रीड करते हैं। On 1 January 2020 a partner advance a loan of 1,50,000 to the firm. In the absence of agreement, interest on loan on 31st March 2020 will be 3000 nil, option C 2250 and 2500 rupees. तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन में 1 जनवरी को लोन दिया है 1,50,000 का फर्म को पार्टनर ने। तो आप सभी जानते हैं कि अगर Partnership डीड नहीं होती पार्टनर्स के बीच में तो उस केस में as per the provision of Indian Partnership Act 1932 partner को जो लोन पे इंटरेस्ट दिया जाता है वो 6% पर एनम के रेट से दिया जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन में जो 1,50,000 रुपीस का लोन दिया है पार्टनर ने उस पर 6% आपको इंटरेस्ट पे करना होगा फर्म को। और क्योंकि ये लोन 1 जनवरी को पे किया गया है तो जनवरी, फरवरी और मार्च 3 महीने का इंटरेस्ट इसके ऊपर हमें क्या करना होगा, कैलकुलेट करना होगा, जो कि निकल के आएगा 2250 रुपीज। तो इसलिए दोस्तों आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 2250 रुपीज। तो आप सभी इसको नोट डाउन करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया है, क्योंकि मैं आपके साथ क्लास ट्वेल्थ के सभी चैप्टर्स के Term 1 में जो आने वाले हैं उनके MCQs के सॉल्यूशंस डिस्कस करूंगा इस चैनल पर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें। Bye everyone.